बहुत समय पहले की बात है, एक घने जंगल में एक शक्तिशाली शेर और एक चालाक बंदर रहते थे। दोनों में अच्छी मित्रता थी और वे अक्सर एक दूसरे के साथ समय बिताते थे। एक दिन जंगल में भयंकर सूखा पड़ा। नदी तालाब सब सूख गए और भोजन की भारी कमी हो गई। शेर और बंदर दोनों ही इस समस्या का समाधान खोजने के लिए एक साथ निकले। बंदर ने शेर से कहा, मित्र, हमें अपनी बुद्धि और ताकत का सही उपयोग करना चाहिए। अगर हम एक साथ काम करें तो हम इस समस्या का हल निकाल सकते हैं। शेर ने बंदर की बात मान ली और वे दोनों भोजन की तलाश में निकल पड़े। कुछ दूर चलने के बाद उन्होंने एक ऊंचा पेड़ देखा जिसके ऊपरी हिस्से में फल लटक रहे थे। शेर ने बंदर से कहा, तुम्हारे पास चढ़ाई का अच्छा कौशल है। तुम इस पेड़ पर चढ़कर फल ला सकते हो। बंदर ने तुरंत पेड़ पर चढ़ना शुरू कर दिया और कुछ ही समय में वह फल के पास पहुंच गया। उसने बहुत सारे फल तोड़े और नीचे गिरा दिए, जिन्हें शेर ने एकत्रित कर लिया। जब बंदर नीचे उतरा तो शेर ने कहा, मित्र, तुमने मेरी बहुत मदद की। अब चलो इन फलों को हम दोनों मिलकर खाएंगे। बंदर ने मुस्कराते हुए कहा, मित्र, तुम्हारी ताकत और मेरी बुद्धि के कारण ही हम आज भोजन पा सके हैं। ये हमारी सच्ची दोस्ती का प्रमाण है। उस दिन से शेर और बंदर की दोस्ती और भी गहरी हो गई। वे हमेशा एक दूसरे की मदद करते रहे और साथ मिलकर हर कठिनाई का सामना करते रहे। ये कहानी हमें सिखाती है कि दोस्ती में एक दूसरे की ताकत और कमजोरी को समझना और एक दूसरे की मदद करना कितना महत्वपूर्ण है। शेर की ताकत और बंदर की बुद्धि ने मिलकर उन्हें सफलता दिलाई। इस प्रकार सच्ची मित्रता में सहयोग और समझदारी का महत्वपूर्ण स्थान होता है। एक समय की बात है, एक घने जंगल में एक शेर और एक बंदर रहते थे। दोनों का स्वभाव बिल्कुल अलग था, लेकिन धीरे धीरे वे बहुत अच्छे मित्र बन गए। शेर जंगल का राजा था, लेकिन वह बहुत ही समझदार और दयालु था। बंदर बहुत चालाक और मजाकिया था, लेकिन उसमें भी एक सच्चे दोस्त के सभी गुण थे। एक दिन की बात है, शेर शिकार करने निकला था, लेकिन उसकी तबीयत ठीक नहीं थी और वह कमजोर महसूस कर रहा था। बंदर ने ये देखा और सोचा कि आज शेर की मदद करनी चाहिए। बंदर ने जंगल के पेड़ों से फल इकट्ठा किए और शेर के पास ले आया। शेर ने जब देखा कि बंदर ने उसके लिए खाने का इंतजाम किया है, तो उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उसने बंदर का धन्यवाद किया और कहा, तुम सच्चे मित्र हो। फिर एक दिन बंदर एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ गया और नीचे उतरते समय उसकी टांग में चोट लग गई। वह दर्द से कराह रहा था और नीचे नहीं उतर पा रहा था। शेर ने ये देखा और बिना समय गंवाए पेड़ के पास पहुंचा। उसने बंदर को सहारा दिया और धीरे धीरे उसे नीचे उतारा। शेर ने बंदर की टांग पर अपने मजबूत पंजे से पट्टी बांधी और उसे आराम करने के लिए कहा।
बंदर ने शेर का आभार व्यक्त किया और कहा, तुम भी सच्चे मित्र हो। समय बीतता गया और दोनों की दोस्ती और भी गहरी हो गई। जंगल के सभी जानवर उनकी दोस्ती की मिसाल देते थे। वे दोनों एक दूसरे की मदद करने और साथ समय बिताने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते थे। इस तरह शेर और बंदर की दोस्ती ने ये साबित किया कि सच्ची मित्रता में स्वार्थ या भेदभाव की कोई जगह नहीं होती। दोस्ती की सच्चाई और निष्कलंकता ही उसे अटूट बनाती है। और इस तरह शेर और बंदर ने अपने सच्चे दोस्ती की मिसाल से जंगल में अमिट छाप छोड़ी। किसी जंगल में एक शेर और एक बंदर रहते थे। शेर जंगल का राजा था और बंदर बहुत ही चंचल और चालाक था। एक दिन शेर ने बंदर से कहा, बंदर, तुम हमेशा इतने खुश रहते हो और मुझसे भी दोस्ती करना चाहते हो। तुम मुझसे नहीं डरते। क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? बंदर ने मुस्कुराते हुए कहा, क्यों नहीं महाराज, दोस्ती में कोई छोटा बड़ा नहीं होता। शुरू में शेर को लगता था कि एक छोटे से बंदर से दोस्ती करना उसकी शान के खिलाफ है, लेकिन धीरे धीरे उसे बंदर की हंसी मजाक और समझदारी पसंद आने लगी। दोनों की दोस्ती गहरी हो गई। एक दिन शेर बीमार हो गया। उसने कुछ भी खाने पीने से मना कर दिया और अपनी गुफा में चुपचाप लेटा रहा। जंगल के अन्य जानवर भी उसकी हालत देखकर चिंतित हो गए। बंदर ने जब ये सुना तो वह तुरंत शेर की गुफा में गया। उसने देखा कि शेर बहुत कमजोर हो गया था। बंदर ने अपनी समझदारी का उपयोग करते हुए शेर को ढेर सारी कहानियां सुनाई और उसे हंसाने की कोशिश की। धीरे धीरे शेर की तबीयत सुधरने लगी। शेर ने बंदर से कहा, तुम्हारी दोस्ती और तुम्हारे हंसी मजाक ने मेरी जान बचाई है। मैं तुम्हारा बहुत आभारी हूँ। बंदर ने मुस्कुराते हुए कहा, मित्रता में आभार नहीं होता महाराज। आप भी मेरे सच्चे मित्र हैं और मैं आपकी हर संभव मदद करूंगा। इस घटना के बाद शेर और बंदर की दोस्ती और भी गहरी हो गई। दोनों एक दूसरे की देखभाल करते और मुश्किल वक्त में एक दूसरे का सहारा बनते। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि सच्ची दोस्ती किसी भी सीमा में नहीं बंधती और सच्चे मित्र वही होते हैं जो मुश्किल समय में आपके साथ खड़े होते हैं। बहुत समय पहले की बात है, एक घने जंगल में एक शेर और एक बंदर रहते थे। शेर का नाम था शेरू और बंदर का नाम था मिंकू। शेरू जंगल का राजा था और उसकी गर्जना से पूरा जंगल कांप उठता था। दूसरी ओर मिंकू अपनी चतुराई और फुर्ती के लिए मशहूर था। दोनों में एक अनोखी दोस्ती थी जो पूरे जंगल के जानवरों के लिए एक मिसाल थी। शेरू और मिंकू का मिलना भी एक दिलचस्प कहानी थी। एक दिन शेरू शिकार की तलाश में निकला था। काफी देर तक इधर उधर घूमने के बाद भी उसे कुछ नहीं मिला। थक हारकर वह एक पेड़ के नीचे आराम करने लगा। उसी पेड़ पर मिंकू अपने परिवार के साथ रहता था। उसने शेरू को उदास देखा और नीचे उतरकर पूछा, शेरू भाई, क्या हुआ? आप इतने उदास क्यों हैं? शेरू ने कहा, मैं सारा दिन शिकार के पीछे भागता रहा, पर मुझे कुछ नहीं मिला। अब मैं बहुत भूखा और थका हुआ हूँ। मिंकू ने अपनी चतुराई से सोचा और कहा, कोई बात नहीं शेरू भाई, मेरे पास एक उपाय है। चलो, मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ। मिनकू शेरू को एक बड़े फल वाले पेड़ के पास ले गया। वहां बहुत सारे फल लटके हुए थे। मिनकू ने कहा, शेरू भाई, आज आप ये फल खाकर अपनी भूख मिटा सकते हो। शेरू ने पहले तो संकोच किया, पर फिर मिनकू के कहने पर उसने फल खाए। फल खाकर शेरू की भूख मिट गई और वह मिनकू का धन्यवाद करने लगा। इस तरह से दोनों की दोस्ती की शुरुआत हुई। दिन बीतते गए और दोनों की दोस्ती और गहरी होती गई। मिनकू अपनी चतुराई से शेरू की मदद करता और शेरू अपनी ताकत से मिनकू की रक्षा करता। एक बार की बात है, जंगल में एक भयंकर सूखा पड़ा। सभी जानवर पानी की तलाश में भटक रहे थे। शेरू और मिनकू ने मिलकर एक योजना बनाई। मिनकू ने अपनी फुर्ती से जंगल के अलग अलग हिस्सों में पानी की तलाश की और शेरू ने अपने बल से सभी जानवरों के लिए एक बड़ा गड्ढा खोदा, जिसमें पानी इकट्ठा हो सके। मिनकू को एक सूखे तालाब में थोड़ा बहुत पानी मिला। उसने शेरू को बताया और शेरू ने अपने बल से तालाब के चारों ओर से मिट्टी हटाकर उसमें पानी को इकट्ठा कर दिया। इस तरह से पूरे जंगल के जानवरों को पानी मिला और उनकी जान बच गई। इस घटना के बाद पूरे जंगल के जानवर शेरू और मिनकू की जोड़ी की तारीफ करने लगे। उनकी दोस्ती की मिसालें दी जाने लगीं। शेरू और मिनकू ने अपनी दोस्ती से साबित कर दिया कि अगर सच्ची मित्रता हो तो किसी भी मुश्किल का सामना किया जा सकता है। इस प्रकार शेर और बंदर की दोस्ती की यह कहानी हमें सिखाती है कि सच्ची मित्रता में ताकत और चतुराई दोनों की जरूरत होती है और मिलकर काम करने से किसी भी समस्या का समाधान हो सकता है। बहुत समय पहले की बात है, एक घने जंगल में एक शेर और एक बंदर रहते थे। शेर जंगल का राजा था और बहुत ताकतवर था। वहीं बंदर बहुत चतुर और चालाक था। दोनों के बीच अच्छी दोस्ती थी। एक दिन शेर और बंदर जंगल में घूम रहे थे। उन्होंने एक पेड़ के नीचे बैठकर बात करने का फैसला किया। शेर ने बंदर से कहा, बंदर भाई, मैं हमेशा तुम्हारी चतुराई की तारीफ करता हूँ। तुम हमेशा सही समय पर सही फैसला लेते हो। बंदर ने हंसते हुए कहा, धन्यवाद शेर भाई, लेकिन आपकी ताकत के बिना मैं कुछ भी नहीं कर सकता। हम दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। एक दिन जंगल में एक बड़ी मुसीबत आ गई। जंगल में एक सूखा पड़ा और सभी जानवर पानी के लिए तरसने लगे। सभी जानवर बहुत परेशान हो गए और कोई भी इस समस्या का हल नहीं निकाल पा रहा था। शेर ने अपने दोस्तों के साथ बैठक बुलाए और सबको सुझाव देने के लिए कहा। बंदर ने एक सुझाव दिया, क्यों न हम जंगल के पुराने कुएं को साफ करें। हो सकता है कि उसमें पानी हो। शेर ने इस सुझाव को मान लिया और सभी जानवरों को कुएं की सफाई करने का आदेश दिया। सभी ने मिलकर बहुत मेहनत की और आखिरकार कुएं में पानी मिल गया। सभी जानवर बहुत खुश हुए और शेर और बंदर की तारीफ करने लगे। इस घटना के बाद शेर और बंदर की दोस्ती और भी मजबूत हो गई। उन्होंने समझ लिया कि जब भी हम मिलकर काम करते हैं तो कोई भी समस्या बड़ी नहीं होती।
दोनों ने एक दूसरे की खूबियों को सराहा और हमेशा एक दूसरे की मदद करने का वादा किया। इस प्रकार शेर और बंदर ने अपनी चतुराई और ताकत से जंगल में शांति और खुशहाली लाई। उनकी दोस्ती का ये सबक सभी जानवरों के लिए प्रेरणा बना कि मिलजुल कर रहने में ही असली शक्ति है। तारांकन सीख। तारांकन तारांकन इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि एकता और सहयोग से किसी भी समस्या का समाधान निकाला जा सकता है। चाहे हम कितने भी अलग क्यों न हो, अगर हम मिलकर काम करें तो किसी भी मुश्किल का सामना कर सकते हैं। एक समय की बात है, एक घने जंगल में एक शेर और एक बंदर रहते थे। शेर का नाम था शेरू और बंदर का नाम था बंटी। शेरू बहुत ही ताकतवर और साहसी था, जबकि बंटी बहुत ही चतुर और चालाक था। दोनों की दोस्ती बहुत गहरी थी और वे हमेशा एक दूसरे की मदद करते थे। एक दिन जंगल में बहुत बड़ा अकाल पड़ गया। सारे जानवर खाने की तलाश में इधर उधर भटकने लगे। शेरू और बंटी भी भूख से परेशान थे। उन्होंने मिलकर खाने की तलाश शुरू की। बंटी ने शेरू से कहा, शेरू भाई, क्यों न हम जंगल के दूसरी तरफ चलें, शायद वहां हमें कुछ खाने को मिल जाए। शेरू ने हामी भरी और दोनों चल पड़े। चलते चलते वे एक गहरी नदी के किनारे पहुंच गए। नदी को पार करना उनके लिए बहुत मुश्किल था। बंटी ने अपनी चतुराई से एक योजना बनाई। उसने शेरू से कहा, शेरू भाई, तुम मुझे अपनी पीठ पर बैठा लो और हम दोनों मिलकर नदी पार कर लेंगे। मैं तैरना जानता हूँ, इसलिए तुम्हें नदी के तेज बहाव से बचा सकता हूँ। शेरू ने बंटी की बात मान ली और उसे अपनी पीठ पर बैठा लिया। बंटी ने शेरू की पूंछ को कसकर पकड़ लिया और वे दोनों मिलकर नदी पार करने लगे। बंटी ने शेरू को सही दिशा में मार्गदर्शन किया और दोनों सुरक्षित नदी पार कर गए। नदी के उस पार एक हरा भरा मैदान था, जहां बहुत सारे फल और शिकार थे। शेरू और बंटी ने मिलकर वहां खूब भोजन किया और अपनी भूख मिटाई। वे दोनों बहुत खुश थे और एक दूसरे की मदद के लिए आभार व्यक्त किया। समय बीतता गया और उनकी दोस्ती और भी गहरी हो गई। शेरू और बंटी ने ये समझ लिया था कि सच्ची दोस्ती में एक दूसरे की मदद और विश्वास सबसे महत्वपूर्ण होता है। इस प्रकार शेरू और बंटी ने मिलकर हर मुसीबत का सामना किया और जंगल में सभी जानवरों के लिए एक मिसाल बन गए। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि सच्ची दोस्ती में सहयोग और विश्वास का महत्व होता है और मुश्किल समय में हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए।